नमस्कार, लखनऊ वेदर report में आप सभी लखनऊ उत्तर प्रदेश के दर्शकों का स्वागत है। यदि आप सिर्फ मौसम की जानकारी में रुचि रखते हैं तो हमारे लखनऊ वेदर report चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके जिले से जुड़ी मौसम की जानकारी दे सकें। तो आइए जानते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल।
तो आइए देखते हैं 25 और 26 अप्रैल को भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम का हाल और क्या है मौसम पूर्वानुमान। उत्तर प्रदेश में मौसम का नरम मिजाज अब बदलने वाला है। उत्तर प्रदेश के अधिकांश जिलों में 24 घंटे बाद शुरू होगी भीषण तपिश और लू के थपेड़े करेंगे बेहाल। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक अगले 24 घंटे बाद यानी कि 25 अप्रैल से यूपी में तेज तपिश शुरू हो जाएगी। इस दौरान राज्य के ज़्यादातर जिलों में दिन का अधिकतम तापमान 43 से 44 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचेगा और यह सिलसिला 27 अप्रैल तक जारी रहेगा। यूपी के फर्रुखाबाद के फतेहगढ़ इलाके में शुक्रवार की दोपहर 43.8 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, जो कि देश में सबसे अधिक था। इसी के साथ ही यूपी में 25 अप्रैल से भीषण गर्मी शुरू होगी और तापमान 44 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। जिन जिलों में भीषण तपिश के साथ लू के थपेड़े चलेंगे वो जिले हैं मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, जालौन, झांसी, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र। उत्तर प्रदेश में पिछले तीन चार दिनों से मौसम का मिजाज थोड़ा नर्म लग रहा था, लेकिन अब इसकी तलखी बढ़ती ही जा रही है। इसमें और बढ़ोतरी ही होती जाएगी, यानी कि गर्म लू के और तगड़े थपेड़े सहने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। लखनऊ मौसम विभाग के अभी तक के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 24 घंटे बाद यानी कि 25 अप्रैल से तेज तपिश शुरू हो जाएगी। वहीं यूपी का फर्रुखाबाद पूरे देश में सबसे गर्म जिला रहा, जहां फतेहगढ़ इलाके में शुक्रवार की दोपहर देश में सबसे ज्यादा तापमान 43.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने ताज़ा अनुमान जारी करते हुए कहा है कि 25 अप्रैल से पूरे प्रदेश में भीषण गर्मी शुरू होगी। इस हफ्ते दो तीन दिनों की राहत खत्म होगी और लू के तगड़े थपेड़े चलने लगेंगे। ज़्यादातर शहरों में दिन का अधिकतम तापमान 43 से 44 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। ये सिलसिला 27 अप्रैल तक जारी रहेगा। उसके बाद के मौसम का अनुमान हमारे पास जैसे जैसे आते जाएंगे हम आपको बताते रहेंगे। इस बीच यूपी का फर्रुखाबाद पूरे देश में सबसे गर्म जिला रहा। जिले के फतेहगढ़ इलाके में शुक्रवार की दोपहर देश में सबसे ज़्यादा तापमान 43.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। कुछ दिनों पहले वाराणसी में तापमान 45.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जो कि देश में सबसे ज़्यादा था। फिलहाल राज्य में मौसम शुष्क बना रहेगा और बात अगर अधिकतम तापमान की करें तो वाराणसी, प्रयागराज, मुरादाबाद, बरेली तथा आसपास के जिलों में अधिकतम तापमान सामान्य से ऊपर रहा।
अधिकतम तापमान बांदा में 44 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसी के साथ ही न्यूनतम तापमान की बात करें तो अयोध्या और लखनऊ परिक्षेत्र में न्यूनतम तापमान सामान्य से ऊपर रहा और सबसे कम न्यूनतम तापमान 21 डिग्री सेल्सियस नजीबाबाद वेदशाला में दर्ज किया गया। बहरहाल, यूपी के शहरों में पिछले तीन दिनों से तपिश से थोड़ी राहत रही है, इसलिए ज़्यादातर शहरों का तापमान 40 डिग्री के नीचे ही दर्ज किया गया। लखनऊ में भी शुक्रवार को अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे ही दर्ज किया गया। यूपी के सिर्फ 10 शहर ही ऐसे रहे जहां दिन का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर दर्ज किया गया था। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक अगले हफ्ते में उत्तर भारत के कई राज्यों में तापमान 3 से 5 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है। इसके अलावा देश के पश्चिम और मध्य भाग में झुलसा देने वाली गर्मी पड़ने की संभावना है।
तो ये था लखनऊ व उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल व जानकारी। वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।